साइंस के तेरह लेसन, क्लास टेंथ का मैथ्स का चौदह लेसन, सोशल साइंस का ट्वेंटी वन लेसन, टोटल हो गए अराउंड फोर्टी सेवन, फोर्टी एट लेसन तो सिर्फ तीन सब्जेक्ट में। तो कवर कैसे होगा? हे एवरीवन, कैसे हो बच्चों तुम लोग? I hope कि तुम लोग बहुत अच्छे से होगे, जोर शोर से अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारियों में लगे हुए होगे और मैं जानता हूं कि तुम लोग कोई कोर कसर भी नहीं छोड़ रहे होगे जिससे कि तुम हाईएस्ट मार्क्स स्कोर कर सको। लेकिन इस पर्टिकुलर वीडियो में आज हम लोग बहुत स्पेशल चीज करने वाले हैं। सबसे पहले मैं तुमको बता दूं, आज हम लोग जो करने वाले हैं ना, पूरी तरह से प्रैक्टिकल होकर के बात करने वाले हैं। Let's be practical, be frank. बताना है आज हमें उन सभी मुद्दों को क्लियर करना है जो मुद्दे तुम्हारे राह में ना एक ऑब्स्टिकल है, एक रोड बोलते हैं ना, एक, एक रोड़ा है, एक पत्थर है जो तुम्हें आगे बढ़ने से कहीं ना कहीं हॉन्ट कर रहा है, डरा रहा है, रोक रहा है। उन सभी चीजों पे हम बात करेंगे। और यार एक चीज बताऊं, देखो यार सीबीएसई ने अपने बोर्ड एग्जाम डेट को निकाल दिया, लेकिन उसको लेकर के पहले तो मैं बोल दूं कोई टेंशन नहीं लेना। अगर तुम टेंशन ले रहे हो तो गलत कर रहे हो। स्ट्रेटेजी बनाओ, उस स्ट्रेटेजी पे इंप्लीमेंट करो, दौड़ना शुरू करो, ये ठीक है, लेकिन टेंशन लेना I think ये कोई सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है। तो ये वीडियो देखो भाई बहुत स्पेशल है, मैं ऐसे ऐसे मुद्दों पे बात करूंगा ना जो शायद यूट्यूब पे किसी ने बात नहीं किया होगा। सारी चीजों पे बात करेंगे। वीडियो को चाहे तुम किसी भी स्पीड में देखो, लेकिन एंड तक देखना और प्लीज इस वीडियो को शेयर करना सो that कि हम सही बातें सब लोगों तक पहुंचाएं, ठीक है। तो अभी देखो एक सीधी सी बात क्या है, देखो भाई मैं सबसे पहले उन स्टूडेंट्स की बात करूंगा जो बहुत लो लेवल पर है या एवरेज स्टूडेंट है। टॉपर की क्या बात करना है यार, वो टॉपर है, उनको खुद से मालूम है, उनको उनके पास में सारा गाइडेंस है या वो चीजों को समझ चुके हैं, उनको पता चल चुका है यार हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं, हम कैसे ग्रो कर सकते हैं, हम कैसे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। लेकिन मुझे तुम सब लोगों के बारे में सोचना है और हम लोग अभी वही चीज करने वाले हैं। अच्छा अभी यहां पे एक चीज मैं पूछने वाला हूं, तुमको अपने क्लास टेंथ या ट्वेल्थ जिस भी क्लास के अंदर में हो, तुमको अपने क्लास के बारे में, अपने सब्जेक्ट्स के बारे में क्या कुछ पता है, कितने लेसन हैं, क्या है, कैसे क्वेश्चंस आने वाले हैं, आइडिया है कुछ भी? एकदम प्रैक्टिकली बात करना, मैंने शुरू में ही कहा था let's be practical, be frank, और कोई चीज छुपाना नहीं है। यार मैं तुमको एक एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है। अब तुमको मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं और उस एग्जांपल पे भाई मुझे सीधा सपाट सा बात करो और मुझे बताओ। मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं क्लास टेन का, ठीक है, क्लास टेन का मैं बात कर रहा हूं और यहां पे अभी हम बात कर रहे हैं मेजर सब्जेक्ट्स साइंस, मैथ्स और सोशल साइंस की, ठीक है, सोशल साइंस की। चलो अब मुझे क्या कुछ बता सकते हो, कभी तुमने गौर किया है कि इन तीनों सब्जेक्ट्स में तुम्हारे कितने कितने चैप्टर्स हैं जो आने वाले हैं? आइडिया है? नहीं आइडिया है? चलो मैं तुमको बताता हूं। साइंस में तुम्हारे टोटल तेरह लेसन्स हैं, तुम्हारे मैथ्स में टोटल चौदह लेसन्स हैं और सोशल साइंस में तुम्हारे टोटल लेसन्स हैं इक्कीस, इक्कीस लेसन्स हैं। थर्टीन, फोर्टीन, ट्वेंटी वन, सिर्फ तीन की बात कर रहा हूं। लैंग्वेज सब्जेक्ट हिंदी इंग्लिश को मैंने अभी लिया ही नहीं है, ठीक है। तो अब अगर गौर करते हो तुम लोग कि भाई टोटल कितने लेसन हो रहे हैं, तो फोर प्लस थ्री सेवन, सेवन एट और यहां फोर्टी एट। अब यहां सोचो अड़तालीस लेसन हैं टोटल सिर्फ तीन सब्जेक्ट्स में, और ये मैं अभी सिर्फ क्लास टेंथ की बात कर रहा हूं। कोई स्ट्रैटेजी बनाई है? अब एकदम फ्रैंक होकर के बात करो ना, कोई स्ट्रैटेजी बनाई है कि यार साइंस के तेरह चैप्टर्स हैं, देखने में कम लग रहा है लेकिन कई चैप्टर्स ऐसे होंगे जो तुमको रुलाएंगे, फंसाएंगे, डराएंगे, है ना। मैथ्स में बहुत सारे चैप्टर तुमको फंसाने वाले हैं और सोशल साइंस आजकल एक बड़ा मुद्दा बन गया है, कैसे क्लियर करें सर, इसके लिए कोई स्ट्रैटेजी दे दीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर दे दीजिए, और वो मैं दे भी रहा हूं, लेकिन कोई स्ट्रैटेजी क्या तुमने सोचा है? डरने का कोई सोल्यूशन है नहीं। अब मैं जो चीजों को, जिन चीजों पे मैं बात करूंगा ना, उनको तुमको बहुत ही ध्यान से सुनना है और ना सिर्फ सुनना है बल्कि उस पर लगना भी है, ठीक है। तो हम लोग क्या लेने वाले हैं अभी, कंप्लीट रोड मैप लेने वाले हैं भाई, कैसे तुम लोग करने वाले हो, कैसे तुम क्रॉस करने वाले हो, कैसे तुम इसको एकदम फोड़ने वाले हो, ठीक है। ये अभी हम लोग क्लियर कट बात करेंगे। अब भैया क्या है तुम्हारा गोल, गोल पे बात करते हैं। सबसे पहले गोल कितना लाना है, 65, 75, 85, 92, 95, 97, 98 या 100 आउट ऑफ 100%। कितने मार्क्स स्कोर करना चाहते हो? कैसे मैं मानूं यार तुम इतने मार्क्स स्कोर करना चाहते हो, मैं कैसे मानूं? तुम बोल रहे हो सर मैंने सोचा हुआ है, मेरा सपना है, मुझे जेई जाना है, नीट करना है, वगैरह वगैरह फलाना करना है। अरे यार मुझे ये बताओ तुमको कैसे मालूम कि तुम 95 ही लाना चाहते हो, 97 लाना चाहते हो? उसके लिए क्या कोई बोल देने से नहीं होता है ना। अगर तुमने सोचा है तो क्या उसके लिए तुमने कुछ डिटरमाइंड हुए हो, सोच करके एकदम फिक्स हो गए हो यार मुझे ये करना है। अभी मैं एक एग्जांपल दूं, ये देखो, ये एक एग्जांपल, ये पूरे बुक सिर्फ क्लास टेंथ के अपने पैसे पे मंगाए हैं यार, ठीक है। हमारा चैनल अभी इतना बड़ा नहीं हुआ है कि हाईफाई हो गया यार। एक एक बुक को ये देख रहे हो, ये एक एक बुक को मैं मंगवा रहा हूं सो that कि तुम्हारे लिए बम्पर नोट्स बना सकूं, और इसलिए study with Vishal sir channel है, Vishal Kumar Jaiswal, दोनों चैनल्स ये तुम लोगों के लिए दिन रात लगे हुए हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स पिछले चार सालों से, पांच सालों से, जब से हम लोग यूट्यूब पे हैं, फ्री नोट्स, फ्री सब कुछ प्रोवाइड कराने, और हजारों स्टूडेंट्स ने प्रूव किया है कि यार ये चीजें हमारे नोट्स और स्ट्रैटेजी पे चल करके वो कैसे हाईएस्ट नंबर स्कोर करते हैं, ठीक है, ओके। तो भाई हमें एक चीज पता चल गया कि हमें मार्क्स स्कोर करना है। अब देखो यहां पे गर्मी है, लेकिन मैं डिटरमाइंड हूं कि मुझे तुम्हारे लिए एक फर्स्ट क्लास, एक बम्पर वीडियो बनाना है, एक सेशन लाना है जिससे कि तुमको बेनिफिट हो। मैं फैन नहीं चला सकता, एसी मेरे पास है नहीं, फैन चलाऊंगा तो ये माइक यहां भर भर करेगा, आवाज आएगा, तो मैं नहीं चला सकता, लेकिन मैं डिटरमाइंड हूं तुम्हारे लिए, ऐसे ही डिटरमाइंड होना पड़ता है। सो सबसे पहले क्या करो यार, स्टिक करो, स्टिक करो। तुम लाना चाहते हो 95% प्लस मार्क्स, तो इसे लिख करके एक कागज में जहां तुम पढ़ते हो सबसे पहले वहां स्टिक करो। अपने बिस्तर के सामने लगाओ, अपने रूम के कोने कोने में लगाओ, वहां लगाओ, हर उस जगह पर जहां पे भाई तुमको नजर पड़े, तुम्हारी नजर पड़े, जो तो कि तुमको डेली, तुमको हर दिन तुमको इंस्पायर करे कि यार तुझे करना है, तुझे करना है, ठीक है। जैसे ये वीडियो मुझे बनाना है तो मुझे पता है विशाल तुझे बनाना है, बच्चों के लिए लाना है, करना है, डू और डाई सिचुएशन हो, कुछ भी हो। कुछ मैंने पहले देखा था ना, मैं हॉस्पिटल में था यार, सर्जरी हुई थी मेरी, and I was making video from there. मैं वहां से, वो वीडियो है, लाइव है, तो वो पड़ा हुआ है, तुम लोग कभी भी जाके देख सकते हो। सो ये डिटर्मिनेशन होता है, ठीक है। ओके, अब यहां पे जल्दी से चलो हम करते हैं क्या भाई, चीजों को जरा सा समझते हैं, ठीक है। अब जरा सा यहां पे जल्दी से देखो कि सिनेरियो क्या है। चलो अब देखो कितने महीने बचे हैं, हम लोग उस पर बात करते हैं, ठीक है। चलो यहां तुम्हारे पास में इस वक्त जो सिनेरियो है वो है सितंबर, ठीक है, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और तुम्हारा हो गया जनवरी, ठीक है, ये हो गया तुम्हारा जनवरी और ये हो गया फरवरी, तो तुम्हारा एग्जाम है। अब भाई ये बताओ, ये तुमने मंथ्स लिख लिए, ठीक है, क्या सोचे हो इस पे, क्या प्लानिंग है तुम्हारा, कुछ सोचा है, दिमाग में कुछ आया है? अब मैं बताऊं, एक तरह से अगर मुझसे पूछोगे ना तो ज्यादा से ज्यादा मैं पहले भी कह चुका हूं यार कि ये, ये, ये और ये, ये सिर्फ चार महीने ही तुम्हारे हाथ में है, ये मैं तुमको पहले भी बोल चुका हूं। अब ये चार महीना भी बहुत बंपर है, गौर कर रहे हो, यहां चार महीना भी एकदम मतलब इजी नहीं है। और यहां पे एक चीज गौर करो, अभी यहां पे क्रिटिकल सिनेरियो और भी है, जरा सा इसको देख रहे हो, सितंबर में तुम्हारे अभी Half Yearly Exams हैं, है ना, शायद शुरू हो चुके होंगे या होने वाले होंगे या कुछ के खत्म भी हो गए होंगे। ये तुम्हारा है यहां पे ये। अब यहां पे अगर नवंबर और दिसंबर को देखते हो तो भाई यहां पे तुम्हारे प्री बोर्ड्स हैं। अब कई स्कूलों में दो प्री बोर्ड्स होते हैं, कुछ कुछ ने तीन भी कर रखा है, तो यहां पे प्री बोर्ड्स हैं, फिर टेस्ट्स हैं, यूनिट टेस्ट्स हैं, प्रोजेक्ट वर्क है, मतलब बहुत सारा टाइम है। और उसके बीच में जो मैंने तुमको कहा था, साइंस के तेरह लेसन, क्लास टेंथ का, मैथ्स का चौदह लेसन, सोशल साइंस का इक्कीस लेसन टोटल हो गए अराउंड सैंतालीस, अड़तालीस लेसन तो सिर्फ तीन सब्जेक्ट में। तो कवर कैसे होगा, कैसे कवर करने वाले हो? यहां पे तुमको चीज जो जताता है ना, वो तुमको क्या जताता है मैं बताऊं, चलो यहां देखते हैं। ये देखो, पहले इसको थोड़ा सा सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, इसको हमने कर दिया यहां, ठीक है। अब यहां पे सीधी सी बात आप समझो बात को, यहां पे पहला बात, तुम सीरियस कितने हो। तुम करना तो चाहते हो भैया, लेकिन करने के लिए करने क्या वाले हो, सीरियस कितने हो, सीरियस कितने हो, कंसिस्टेंसी तुम्हारा कितना है, कंसिस्टेंसी, हाँ रेगुलरिटी है, ये मुझे बताओ। सबसे पहले अपने अंदर में क्या चीज लाना है ना, वो सीरियसनेस लाना है कि यार वो जो नंबर है ना, वो एक फिगर है, एक नंबर है, 95%, 85%, 92%, 98%, वो एक फिगर है जिसमें हम Score कर सकते हैं, बशर्ते हम क्या हो, सीरियस हो, ठीक है। अभी तुमको पता चल गया यार सितंबर में Half Yearly, अक्टूबर नवंबर, ये चार महीना मिला करके तुम्हारा हो रहा है, और जनवरी फरवरी को तो हम रिवीजन के लिए रखने वाले हैं सर। इसको हम कहां चल करने वाले हैं, रिवीजन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम प्रैक्टिस करेंगे, sample question paper S Q P sample question paper, इस पे हम लोग हार्डवर्क करने वाले हैं। तो जनवरी फरवरी को तो तुम छोड़ दो यार, बच्चा चार महीना, चार महीना में सितंबर में तुम्हारा हाफ ईयरली होगा, अब नवंबर दिसंबर में तुम्हारा प्री बोर्ड हो सकता है। हाँ, अब सोचो तुम कि टाइम कहां है। तो सबसे पहले भैया पहला पॉइंट हो गया यहां पर तुम्हारा कि सीरियसनेस होना चाहिए, कंसिस्टेंसी होना चाहिए। दूसरा बात कि किसी भी हालत में नो सोशल मीडिया। अब कितने तुम लोग हो कीड़े, मुझे इस चीज को बताओ, कितने कीड़े हो व्हाट्सएप के पीछे, फेसबुक के पीछे, इंस्टा के पीछे, कितने हो मुझे बताओ, कितने हो कि डूब करके इसमें घुसे हुए रहते हो? स्क्रॉल के बिना तो मन नहीं मानता। फे, फेसबुक में चाहिए, एफबी चाहिए, चाहिए मुझे ट्विटर चाहिए, चाहिए रील्स बनाना ही बनाना है, सो मेनी थिंग्स are there. कितना है अब मैं बताऊं, अब सीधा टू द पॉइंट आओ। और भैया ज्यादा लंबा चौड़ा घुमा फिरा के बात करने की बात नहीं है, अभी सीधा सीधा हमें करना है काम की बात, ठीक है। अब जब काम की बात कर रहे हो ना, तो सीधा से एक बात बताऊं, सबसे पहले करो, अब तुमको क्या करना है कि तुम लोग दो चीज रख लो, ठीक है। स्टार्ट करो, सीधा मुद्दे की बात कर रहा हूं मैं भी, टॉपिक्स कवर्ड, ठीक है, ये यहां पे बीच में है टॉपिक्स नॉट कवर्ड, ठीक है। ऐसे करके हर सब्जेक्ट का एक चीज बनाओ। अब यहां पे जैसे तुमने साइंस लिया, अब साइंस का चैप्टर है, क्लास टेंथ के हो, ट्वेल्थ के हो, इलेवेंथ के हो, किसी के भी हो, उन टॉपिक्स को यहां लिखो जो तुम्हारे कवर्ड हो चुके हैं, ठीक है। यहां पे उन टॉपिक्स को लिखो जो तुम्हारे अभी कवर्ड नहीं हुए हैं, जिन पे तुम्हारी पकड़ नहीं हुई है, यहां पे वो चीज को लिखो। स्टार्टिंग ऐसे करना है, topics I have covered, topics I haven't covered, उन चीजों को पहले लिख करके अलग करो ताकि कॉन्फिडेंस तो आए। यार अगर मान लो ये साइंस का है, ये पूरा का पूरा मान लेते हैं ये साइंस का है, ठीक है। तो अब साइंस का है तो साइंस में मुझे पता तो चले कि उन जो टोटल तेरह लेसन हैं क्लास टेंथ के, उन तेरह लेसन में कितने ऐसे लेसन हैं जिन पे मैं थोड़ा भी कॉन्फिडेंट हूं, थोड़ा भी मैंने कंप्लीट किया, तो वो पहले मैंने इधर लिख दिया, जो जो नहीं कंप्लीट हुआ है वो मैंने इधर लिख दिया, ठीक है। अब यहां पे एक बात बताओ, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं और यूट्यूबर्स ने उन्हें कहानी भी सुना दिया है कि यार जो हाफ ईयरली है ना और जो यूनिट टेस्ट हैं या प्री बोर्ड्स हैं, इनके मार्क्स बोर्ड में ऐड नहीं होते, तो इनका क्या फायदा है, इनको ज्यादा केयर मत करो। किसने कहा केयर नहीं करो? क्यों नहीं केयर करो? अरे भैया ये छोटी छोटी चीजें हैं जो तुम्हारे तुमको कॉन्फिडेंस देती हैं। ठीक है इनके मार्क्स ऐड नहीं होंगे, इंटरनल वाइज में थोड़ा बहुत वो तो टीचर अपने आप भी दे देता है, लेकिन इंटरनल मार्क्स को हटा दिया जाए तो ऐसा नहीं है कि इसका वैल्यू नहीं है। कैसे वैल्यू नहीं है? अरे इनमें तुम प्रैक्टिस नहीं करते हो क्या? अभी तुम्हारा अगर एक दो टेस्ट जो है यूनिट टेस्ट वगैरह हुआ और उसके लिए तुम लाने के लिए तुम अपने तुमने जोर शोर लगाया होगा, तो क्या तुम्हारे कुछ लेसन्स कंप्लीट नहीं हुए इसी बहाने? क्या तुमको कॉन्फिडेंस नहीं हुआ? खुद सोचो ना, हुआ। तो ये कैसे वेस्ट है? ये बिल्कुल भी वेस्ट नहीं है। इसलिए मैं कहता हूं हाफ ईयरली हो गया या प्री बोर्ड, ये देखो भैया इसलिए मैं कहता हूं कि हाफ ईयरली या प्री बोर्ड, ठीक है, ये होता है भैया क्या चीज, डैम गुड, वेरी गुड, ये बहुत ही शानदार चीज है, ये बहुत ही बढ़िया चीज है। जो कहते हैं ना कि बेकार है, बकवास करते हैं, उससे तुम्हारा पकड़ हो रहा है, उससे तुम्हारा कॉन्फिडेंस आ रहा है। अच्छा, अब हमें करना क्या है, अब सीधा सीधा काम की बात पर आओ, ठीक है। तो अभी हमें करना क्या है, बहुत पसीने आ रहे हैं यार, <laughs> गर्मी अच्छी खासी है। ओके, अब यहां पे जल्दी से आते हैं। अब यहां पे हमें करना क्या है, देखो भैया मोटे तौर पे सितंबर को मैंने एग्जाम को थोड़ा सा हटा दिया, कुछ चीजें निकल गई, हम लोग उसके लिए अलग से प्रिपेयर, प्रिपरेशन तो कर ही रहे हैं। अब जरा सा सितंबर में जो हम पढ़ रहे हैं उसके लिए अलग से एक टाइम टेबल मैं बनाऊंगा, और वो मुझे बताना बनाऊं कि नहीं बनाऊं, या कब बना दूं या जल्दी बना दूं, सब कुछ बताना, ठीक है। अब यहां पे एक मोटे तौर पे एक चीज देखो, यहां पे तुम्हारा अब अक्टूबर है, नवंबर है और दिसंबर है। अब स्ट्रैटेजी किसे बोलते हैं भैया? स्ट्रैटेजी बोलते हैं जहां पे तुमको पता है ये अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर मोर और लेस थर्टी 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 डेज भी अगर हम पकड़ें तो थर्टी इंटू थ्री मंथ्स, ठीक है। <sighs> मैं यहां पेंसिल के हाथ की तरह रब कर रहा हूं, तो कितने हो गए? ऑलमोस्ट नाइंटी डेज। तो एक टारगेट लेना होगा ना, अब वो टारगेट पकड़ो कि भाई 90 डेज हैं तो मुझे कितना पर डे लेना है, मतलब 90 तो ये डेज हुए, तो मुझे पर डे कितना चलना है, पर डे मेरे कितने चैप्टर्स जो हैं वो कंप्लीट होने चाहिए। जैसा कि मैंने अभी कहा साइंस, मैथ्स और सोशल साइंस, ये तीन की ही अगर हम अकेले बात करें तो 47 चैप्टर्स हैं। तो 90 डेज में हमें कितने चैप्टर कंप्लीट होने चाहिए? हाँ, एक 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 आइडिया लो, पर डे कितने चैप्टर हो और उस हिसाब से लगना है। अब वो पढ़ना कैसे है, अब उसको भी समझते हैं। देखो भैया पढ़ना कैसे है, इसको भी समझने के लिए मैं इसको यहां से यहां ले आता हूं, ठीक है, ठीक है, एक सेकंड, इसको हमने यहां रख दिया, यस डन। अब यहां पे जल्दी से आओ कि यहां पे अब तुमको करना कैसे है, पढ़ना कैसे है। सबसे पहले स्टार्ट करो, ठीक है, स्टार्ट योर स्टडी, सबसे पहले पढ़ना शुरू करो। अब समझो, मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूं मैं, ठीक है। स्टार्ट योर स्टडी, पढ़ाई करना शुरू। और कैसे पकड़ोगे, एक तुम पकड़ोगे हर दिन मेजर सब्जेक्ट्स, ठीक है, और एक पकड़ोगे तुम हर दिन माइनर सब्जेक्ट्स, ठीक है। हर दिन ये तुमको ऐसे से करना है। एक सब्जेक्ट मेजर ले लो, सपोज आज मैंने लिया मेजर सब्जेक्ट में क्या ले लिया, साइंस ले लिया, ठीक है, साइंस मैंने लिया। यहां पे तुम क्या ले लो, यहां पे तुम ले लो, मान लेते हैं मैंने लैंग्वेज सब्जेक्ट इंग्लिश ले लिया, मतलब मैंने ये टारगेट रखा कि एक दिन जो मैं पढ़ने वाला हूं तो मुझे मेजर सब्जेक्ट साइंस लेना है एक मेजर सब्जेक्ट में, और माइनर सब्जेक्ट मतलब हल्का जो तुम्हारे लिए इजी है वो सब्जेक्ट का एक को तुमने टच कर लिया ताकि वो बैलेंस बना रहा। अब यहां पे एक और बात खा, बात खास बात है, बहुत बच्चे बोलते हैं सर ट्यूशन है, ये है, वो है, स्कूल्स है, टाइम ही नहीं मिलता है। मैं तुमको एक टाइम टेबल देने वाला हूं फिर से, ठीक है, बेस्ट टाइम टेबल दूंगा जिसमें कि तुम 15 घंटा मिनिमम निकाल लोगे, ठीक है। तो अब 15 घंटा हम निकालने वाले हैं और कैसे निकालने वाले हैं अब और कैसे पढ़ना है, ठीक है, अब जल्दी से उसको भी समझ जाओ। चलो अब यहां पे देखो भैया तुम्हारी स्ट्रैटेजी कैसे होगी, ठीक है, स्ट्रैटेजी कैसे होने वाली है। तो स्ट्रैटेजी के लिए तुम बेस्ट क्या करने वाले हो, देखो भैया सबसे पहले जो होता है ना वो सबसे पहले जबरदस्त बुक होता है एनसीईआरटी। ये तो तुम एकदम गांठ बांध लो, कोई बोलता है ना कि एनसीईआरटी नहीं, अरे यार ये फलाना रेफरेंस बुक वो रेफरेंस बुक, अरे उसको एक्स्ट्रा पढ़ो, लेकिन एनसीईआरटी ही बेस होता है। अब मैं इसी बार की बात कर लूं या 2019 की बात कर लूं, जब नॉर्मल एग्जाम्स चल रहे थे तो उस समय भी जो सीबीएसई के चेयरमैन हैं, उनके जो सेक्रेटरी हैं, उनका कहना था कि भाई एनसीईआरटी को बेस बना के बच्चे क्यों नहीं पढ़ते हैं, उसको बेस बना के पढ़ें तो सब कुछ इश्यूज प्रॉब्लम है, सॉल्व्ड है, प्रॉब्लम है मतलब सारे इश्यूज प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे तुम्हारे। एनसीईआरटी को तुम लोग बेस बनाओ, उनके जो एक्सरसाइजेस होते हैं उनको देखो, और इसको करने के लिए तुम क्या कर सकते हो, देखो भाई कोई भी चैप्टर जो तुम लेते हो ना, तुम उसके वन शॉट वीडियोस देख सकते हो। मैं कई चैप्टर्स तुमको दे चुका हूं अपने चैनल के अंदर में, तो उन चैप्टर को तुम लोग वन शॉट वीडियोस के रूप में तुम देख सकते हो, ठीक है। उनको चैप्टर को देखो, सारा तुमको आइडिया हो जाएगा। वन शॉट वीडियो देखो, नहीं तो कोई समरी वीडियो है, ठीक है, किसी भी चैप्टर का, उसको देख लो। ये तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा अच्छा हो सकता है। अब इसके अलावा तुमको क्या करना है, देखो भैया इसके अलावा तुम क्या करोगे, जो भी चैप्टर तुम पढ़ रहे हो सबसे पहले उनके नोट मेकिंग, नोट्स मेकिंग जो है वो करते चलो। ये एक बहुत बड़ा इशू होता है जो जिसके वजह से तुम्हारा जो तगड़ा जो परफॉर्मेंस है ना वो लूज पड़ जाता है। तुमको क्या करना है, साथ साथ में नोट्स मेकिंग करना है, और नोट्स मेकिंग करने के साथ साथ में तुमको रिवीजन भी चलना है। ये भी एक बड़ा मुद्दा है जिसमें कि सारे इश्यूज प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट हो जाते हैं। तो रिवीजन तुमको नहीं छोड़ना है, रिवीजन को तुमको साथ साथ लेके चलना है। और इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कम से कम सात आठ साल के तुम कर लो, ठीक है। सैंपल पेपर्स इसको तुम ले लो, ठीक है, ये सैंपल पेपर्स तुम ले लो सात आठ साल के, देखो तुम्हारा तैयारी कैसे होगा। इन चीजों को तुम लेके चलोगे ना तो तुम जबरदस्त होगा। लेकिन तुमको करना क्या होगा भैया, अभी तुम कोई भी डिस्ट्रैक्शन जो है ना उन सब चीजों से बाहर रहो। ये सोचो, उस दिन को याद करो कि यार कैसे तुम Score करने वाले हो, ठीक है। तो बस इस पे चल के देखो और फिर मुझे बताना कैसा रहा और कैसा नहीं रहा, करके देखो, उसके बाद मुझे बताना, ठीक है। तो I hope कि तुम लोगों को इससे बहुत ज्यादा फायदा होगा। और फायदा भी कैसा होगा यार, मैं सीधा सीधा बोल दे रहा हूं, बहुत जबरदस्त होने वाला है, ठीक है। तो इसलिए बस तुमको मेहनत करना है, आगे बढ़ना है और आगे बढ़ना है। गो फॉर that. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बस इतना। जय हिंद।